डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 10 January 2023 ट्यूसडे यानी कि मंगलवार के दैनिक Rashifal के बारे में। सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है: तिथि तृतीया, नक्षत्र अश्लेषा, योग प्रीति, करण विष्टि और वार रहेगा मंगलवार। कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज सेवन सिक्सटीन ए एम पे उदय होके अस्त होंगे five forty three P M पर। चंद्रमा कर्क में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा अश्लेषा। सूर्य देवता धनु में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा पूर्व आषाढ़ा। विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त five twenty seven A M से six twenty one A M, Abhijit मुहूर्त ट्वेल्व एट पी एम से ट्वेल्व फिफ्टी पी एम और अमृतकाल नहीं है, सर्वार्थ सिद्धि योग होगा आज सेवन सिक्सटीन ए एम से लेकर नाइन वन ए एम। ये भी एक शुभ मुहूर्त होता है, इसका भी उपयोग कर सकते हैं। अशुभ मुहूर्त राहु काल थ्री सिक्स पी एम से फोर ट्वेंटी फाइव पी एम और गुलिक काल ट्वेल्व ट्वेंटी नाइन पी एम से वन फोर्टी एट पी एम। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि घर से निकलना है तो एक बार बजरंग बाण का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे Rashifal पर, शुरुआत करेंगे मेष के राशि। दिन शुभ है, कुछ भी बड़ा करने से पहले मन में क्लैरिटी रखिएगा। आज ऊर्जा बहुत अच्छी रहेगी, सकारात्मक रहेगी। आने वाले दिनों में कुछ यदि बड़ा करने वाले हैं उसकी प्लानिंग स्टार्ट कर लीजिए। उसमें क्या अच्छा हो सकता है, क्या बुरा हो सकता है, प्लस पॉइंट्स, नेगेटिव पॉइंट्स, हर चीज़ के बारे में थोड़ा आज समझने का प्रयास कीजिएगा। अपनी इनसिक्योरिटीज़ पर काबू पाने का दिन है आज। ऐसा लग रहा है कि जीवन में पैशन थोड़ा कम हो गया है और उस पर काम कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता जाएगा दिन अच्छा आपके लिए होता जाएगा, शुभता बढ़ती जाएगी। जहाँ तक करियर की बात है, दिन यहाँ पे ठीक है, कॉरपोरेट सेक्टर में है या फिर फाइनेंस सेक्टर में काम करते हैं, कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ कार्य है तो दिन अच्छा ही जाएगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे भी दिन अच्छा है। अगर यहाँ पे भी फाइनेंस से जुड़ा कुछ आपका पर्टिकुलर कार्य है, अच्छा दिन जाएगा। लव लाइफ, कुछ भी ऐसे बात मत बोलिएगा जिसका गलत मतलब निकल सकता है। वाणी पर कंट्रोल रखना है, शब्द कम ही बोलने हैं आज। वैवाहिक जीवन, थोड़ा सा चिंता आज हो सकती है, व्यर्थ की चिंताएं ज़्यादा आपको तंग करेंगी और उसके कारण नेगेटिव प्रभाव भी पड़ सकता है। स्टूडेंट्स थोड़ा अपनी नॉलेज गेन करने का प्रयास करेंगे आज तो अच्छा रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, लिवर के रोग तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है तो थोड़ा अपने आप को ऑर्गेनाइज करने का प्रयास कीजिएगा। उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर। टॉरस, बहुत शुभ दिन है। अपने अपनी मुश्किलों को सॉल्व करने के लिए, अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन अवश्य रहेगा दिन के शुरुआती भाग में, उसके बाद दिन बहुत अच्छा है। आपसे यही कहूँगा, कोई कार्य अटक रहा है किसी की मदद भी ले सकते हैं। कभी कभी हम अपने आप से कोई कार्य नहीं कर पाते तो वहाँ पे किसी की मदद मांग लेनी चाहिए। आज ऐसा लग रहा है कि कोई बहुत महत्वपूर्ण कार्य आपका बन सकता है। एक ऊर्जा रहेगी, सकारात्मक ऊर्जा रहेगी, एक दृढ़ता रहेगी पूरे व्यक्तित्व में। शुभ दिन है, लाभ उठाइएगा, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दिन का अंतिम भाग थोड़ा चिंता लेकर आ सकता है, व्यर्थ की चिंताओं में अपने आप को लिप्त कर लेंगे। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा है। अगर आगे बढ़ना है तो थोड़ा सा आपको कुछ अलग करना पड़ेगा, कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा। बिजनेस के हिसाब से तो दिन अच्छा ही दिख रहा है। अगर आप कुछ भी गारमेंट से जुड़ा, कुछ भी एग्रीकल्चर से जुड़ा कार्य करते हैं, लाभ होगा। तक लव लाइफ की बात है, दिन थोड़ा अनिश्चितता भरा जाएगा। वैवाहिक जीवन हल्का सा नोकझोंक हो सकता है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, अपने गुस्से पर कंट्रोल रखिएगा। स्टूडेंट्स, थोड़ा अपने कम्युनिकेशन पे काम करना शुरू कर दीजिए, यहाँ पे प्रॉब्लम दिख रही है, वो रिटर्न हो या स्पोकन हो, दोनों पर कार्य करना पड़ेगा। सेहत के हिसाब से वाटर रिटेंशन, आंखों की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक में आपका छठा भाव अत्यंत बली है तो अपने दुश्मनों पर हावी रहेंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है नौ, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, अच्छा दिन है, बैलेंस दिन है। एक जो बैलेंस की कमी पिछले कुछ दिनों से आ गई थी वो वापस आ सकता है। रिस्क मत लीजिएगा। कुछ चेंजेस लाने का प्रयत्न कर रहे थे, उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, लेकिन धैर्यपूर्वक, ऐसा नहीं कि सारे चेंजेस आज ही आपने ले आने हैं। दिन अच्छा है, आज के दिन का लाभ उठाइएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं लेकिन कोई बड़ा अमाउंट मत कीजिएगा। आपसे यही कहूँगा कि साइमल्टेनियसली अपनी सेहत का भी ध्यान दीजिए, वहाँ पे थोड़ा इग्नोरेंस हो रहा है। करियर के हिसाब से गवर्नमेंट जॉब करते हैं, बहुत अच्छा दिन है। बिजनेस, जल्दबाजी से बचिएगा, जल्दबाजी में कोई गलत निर्णय ले सकते हैं, इसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, स्थिरता रखनी है, कुछ भी अलग नहीं करना, चीज़ें जैसी चल रही हैं वैसे ही चलने दें। वैवाहिक जीवन, एक ही चीज़ कहूँगा कि कुछ नयापन लाना पड़ेगा। स्टैग्नेशन आता हुआ दिख रहा है, इस पर काम करने के लिए कुछ नयापन लाना पड़ेगा। स्टूडेंट्स के हिसाब से कंफर्ट जोन से निकलना पड़ेगा, वरना कब समय निकल जाएगा हाथ से पता नहीं चलेगा। सेहत, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर, सर्वाष्टक, पंचम भाव अत्यंत बली है तो दिन अच्छा है और बहुत अच्छे अच्छे आइडियाज़ आएंगे, उनका उपयोग कीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है कपूर के साथ। शुभ अंक है आपका छः, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत सत्तर। कैंसर, कर्क, दिन तो बहुत अच्छा है, बस आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा अपने आप को खुश रखिएगा। अभी छोटी छोटी बातों पर बहुत सेंसिटिव हो रहे हैं, या तो आगे के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, या पुरानी चीज़ों में एकदम गुम हो जाते हैं। थोड़ा अपने मेंटल पीस पर, मेंटल हेल्थ पर काम कीजिएगा। आज अचानक से कुछ इम्पल्सिव कर बैठेंगे तो अपने ऊपर धैर्य रखिएगा। किसी की बातों को ज़्यादा अपने मन से ना लगाएं।
बहुत कुछ चल रहा है आपके मन में, उसको किसी के सामने व्यक्त करने का प्रयास करें। धन के संबंध में कुछ बड़ा निर्णय लेने से आज बचें, इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। थोड़ा साहस लाना पड़ेगा वापस जीवन में। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक है, लेकिन इमोशनल ज़्यादा हो जाते हैं आजकल और उसका उपयोग करियर में भी करते हैं, कार्यक्षेत्र में भी करते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। बिजनेस अच्छा दिन है, अपने प्रतिद्वंदियों पर काफ़ी भारी रहेंगे और वैसे भी दिन अच्छा ही जाएगा आज का। लव लाइफ, नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए दिन अच्छा है, लेकिन जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं थोड़ा वहाँ पे कंटेंटमेंट की कमी रहेगी। वैवाहिक जीवन, वैवाहिक जीवन भी ठीक है, लेकिन आ, ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ अपूर्ण रह रहा है। चीज़ें और बेटर हो सकती हैं, लेकिन प्रयास दोनों साइड से नहीं हो रहे, इस पर काम करना पड़ेगा। स्टूडेंट्स, थोड़ा अपने ऊपर विश्वास जगाइए, सब कुछ कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन विश्वास बार बार डगमगा जाता है। थोड़ा मेडिटेट कीजिए, कुछ ना कुछ कीजिए जो आपको थोड़ा आपके अंदर विश्वास भरे। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग तंग करेंगे, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है, तो दिन इमोशनल अप एंड डाउन भरा रहेगा। जहाँ तक से उपाय की बात है, आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है और उनको किसी भी फल का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। लियो सिंह, बहुत शुभ दिन है, बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन है। धन भी आएगा, अपने ऊपर विश्वास बढ़ेगा, अचानक से धन लाभ हो सकता है और भाग्य का भी साथ आज भरपूर मिलेगा, उत्साह रहेगा। और जो चीज़ आपको तंग कर रही थी, जो जिन चीज़ों से नहीं निकल पा रहे थे, जिन चीज़ों से नहीं लड़ पा रहे थे, वो अपनी इनसिक्योरिटीज़ हों, लोग हों जो तंग कर रहे थे, हर चीज़ पर काबू पाने का दिन है। शुभ दिन है, लाभ उठाइएगा। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। आज अपने ऊपर इतना विश्वास रहेगा कि छोटी मोटी चीज़ें आपको तंग ही नहीं करेंगी। आप आज के दिन का भरपूर लाभ उठाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा चीज़ों को ईजीली ले रहे हैं और ये आगे चलकर प्रॉब्लम दे सकता है। छोटी छोटी गलतियाँ हो रही हैं आपसे और ये आज भी थोड़ा अपना रिजल्ट दिखा सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा इन्वॉल्व रहिए। अगर आपका बड़ा बिजनेस है तो कहीं इन्वॉल्वमेंट की कमी दिख रही है, सब कुछ आपने अपने एम्प्लॉयज़ के ऊपर छोड़ा हुआ है, इन्वॉल्वमेंट बढ़ाइए। लव लाइफ, बहुत कार्य करना पड़ेगा, स्पेशली आज थोड़े एफर्ट दिखाने पड़ेंगे अगर चाहते हैं कि रिलेशनशिप सही डायरेक्शन में जाए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, अच्छा दिन है, लेकिन यहाँ पे भी थोड़ी एफर्ट्स की कमी दिख रही है। अपनी तरफ से अपने एफर्ट्स पूरे रखिए, अपने लाइफ पार्टनर के लिए कुछ स्पेशल करने का प्रयास कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा क्रिएटिव रहेंगे और अच्छा रहेगा। सेहत, नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो दिन अच्छा है, एक लाभकारी दिन है, एक उत्साहवर्धक दिन है। उपाय यह है कि आपको हनुमान जी को किसी भी मिष्टान का भोग लगाकर बजरंग बाण का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत पचहत्तर। कन्या वर्गो, वाणी में बहुत सौम्यता रखिएगा। दिन तो अच्छा है लेकिन वाणी में सौम्यता और वाणी में क्लैरिटी भी रखिएगा, तभी कुछ लाभ उठा पाएंगे।
आ, कुछ अपॉर्चुनिटीज़ आज आपके सामने आ सकती है, उनको आपने फुलफिल करना है, उनका लाभ उठाना है जैसा मैंने कहा। और भाग्य का भी आज बहुत साथ मिलेगा, कुछ ना कुछ बहुत महत्वपूर्ण और बहुत शुभ आपके साथ हो सकता है। तो दिन लाभकारी है, इसका उपयोग पूरी तरह से कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, इंट्यूशन अच्छी रहेगी और कहीं ना कहीं से आपको प्रोत्साहन भी मिलेगा। तो बहुत अच्छा दिन है, लाभ उठाइएगा। जहाँ तक करियर की बात है, अगर कॉरपोरेट सेक्टर में है या फिर IT sector में है, बहुत अच्छा दिन है। या सर्विस सेक्टर, कोई भी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, अच्छा दिन है। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा क्रिएटिविटी लानी पड़ेगी, अपने बिजनेस को अगर आगे बढ़ाना है उसके बारे में विचार कीजिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, पुरानी चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ना पड़ेगा। अगर बार बार पुरानी चीज़ों में ही लिप्त हैं तो अब थोड़ा आगे बढ़ने का प्रयास करना पड़ेगा। जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं वो इसलिए हो रही हैं कि पुरानी चीज़ों को ही डिस्कस करते रहते हैं। वैवाहिक जीवन, कम्युनिकेशन पर बहुत काम करना पड़ेगा। स्टूडेंट्स, एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा विश्वास कम हो रहा है और ध्यान भी बहुत गलत चीज़ों पर जा रहा है, दोनों पर काम कीजिएगा। सेहत के हिसाब से जोड़ों के दर्द तंग करेंगे, पेट के रोग बहुत तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका दूसरा भाव अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है कि दिन आपका आज का अच्छा ही जाएगा। कहीं ना कहीं से धन के संबंध में कुछ अच्छा हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके हनुमान जी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है तीन, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर। तुला लिब्रा, शब्दों की मर्यादा पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। कुछ भी व्यंग्यात्मक, कुछ भी अपशब्द मत बोलिएगा, वो तो कभी भी नहीं बोलना चाहिए, लेकिन आज थोड़ा मधुरता रखिएगा। अपने कंफर्ट जोन से थोड़ा निकलना पड़ेगा और कुछ नया सीखने के लिए बहुत अच्छा दिन है। कहीं ना कहीं से अप्रिसिएशन भी मिलती है तो उसको आ, उसको उपयोग कीजिएगा, उससे उत्साह जीवन में आता है और उसका उपयोग कीजिएगा। अपनी ऊर्जा को आज थोड़ा बैलेंस कीजिएगा। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आज दिन वैसे अच्छा है, बस वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। करियर के हिसाब से बहुत शुभ दिन है। जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे, कुछ अच्छा हो सकता है। बिजनेस, कुछ नए आइडियाज़ लाने पड़ेंगे और आइडियाज़ लाने के साथ साथ उनको इम्प्लीमेंट भी करना पड़ेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, बहुत कुछ चेंजेस आ रहे हैं लेकिन चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही और दोनों ही साइड से ये हो रहा है। थोड़ा सा समय के साथ आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। वैवाहिक जीवन ठीक है आज का। एक ही चीज़ कहूँगा कि साथ में बैठकर बातचीत कीजिएगा, एनालाइज कीजिएगा कि जीवन आगे कैसे निकालना है, आने वाले एक महीने दो महीने क्या-क्या करना है। आज बैठकर बातचीत करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स, आप बहुत कुछ और कर सकते हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा चीज़ों को ईजीली ले रहे हैं और इग्नोर भी कर रहे हैं, इस चीज़ पर काम कीजिए। सेहत के हिसाब से नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थानीय अत्यंत बली है तो दिन अच्छा ही जाएगा, ओवरऑल बैलेंस इन जाएगा। उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका चार, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर। स्कॉर्पियो वृश्चिक, इच्छाएं बहुत बढ़ रही हैं। कलयुग में रहते हैं हम, कोई इसमें गलत बात नहीं है क्योंकि इच्छाएं सभी की बढ़ती हैं, लेकिन जब एकदम से बढ़ती है, जो कि आपके साथ दिख रहा है, ये भी चाहिए वो भी चाहिए, तो कुछ व्यक्ति गलत कर बैठता है। आज सिर्फ इसी चीज़ का ध्यान ज़्यादा देना है आपने। अपने मानसिक सेहत का भी ध्यान देना है, अपनी शारीरिक सेहत का भी ध्यान देना है। दोनों को ही कहीं ना कहीं इग्नोर कर रहे हैं।
आज कम बोलिएगा और चीज़ों को ऑब्जर्व कीजिएगा, बहुत कुछ समझ आ जाएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, बिल्कुल नहीं करना। साहस तो रहेगा लेकिन वो आज कहीं ना कहीं दुस्साहस में भी बदल सकता है। धैर्यपूर्वक पूरा दिन आपको आज बिताना है। जहाँ तक करियर की बात है, सर्विस इंडस्ट्री में है, मेडिकल इंडस्ट्री में है, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा ही दिख रहा है। आगे के बारे में ज़्यादा सोच विचार कीजिए। अभी क्या चल रहा है उसको तो हमेशा नज़र में रखना ही पड़ता है, लेकिन क्या चेंजेस आ रहे हैं मार्केट में, क्या चेंजेस आ रहे हैं, क्या ट्रेंड बदल रहे हैं, इस पर भी विचार रखिएगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कंटेंटमेंट की भावना ले आइए। ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस भी मत रखिए और ज़्यादा कंपैरिजन भी मत कीजिएगा। वैवाहिक जीवन अच्छा दिन दिख रहा है, एक कनेक्शन रहेगा। स्टूडेंट्स थोड़ा नॉलेज और गेन कीजिए, अभी इस चीज़ की कमी दिख रही है। ओवर कॉन्फिडेंस दिख रहा है थोड़ा। सेहत के हिसाब से गले के रोग तंग करेंगे, थायराइड संबंधित कोई रोग है दिक्कत होगी। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, तो थोड़ा सा सेहत का ध्यान रखिएगा ही। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है सात, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। धनु सेजिटेरियस, दिन बहुत अच्छा है लेकिन कहीं ना कहीं लीडरशिप नहीं दिखा पा रहे। कहीं पे आपको अपॉर्चुनिटी मिलती भी है, पीछे हट जाते हैं। आगे बढ़ना है तो कहीं ना कहीं वो पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, एक लीडर आप बन के उभर सकते हैं, पूरी कैपेबिलिटी होती है धनु में। लेकिन आजकल थोड़ा सा लेड बैक एटीट्यूड आ गया है, काम कीजिएगा इस पर। इसके साथ ही एक और चीज़ कहूँगा कि एनालाइज कीजिए, लोगों को एनालाइज कीजिए, कौन अच्छा है कौन बुरा है, कौन आपका अच्छा चाहता है कौन बुरा चाहता है, इन सब चीज़ों पर थोड़ा एनालिसिस कीजिए। आपके आसपास कैसे लोग हैं, क्या चाहते हैं आपसे, उनके क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, इन सब चीज़ों को एनालाइज करने का दिन आज थोड़ा अकेलापन अवश्य महसूस होगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा। आज अगर ज़्यादा ही उदासीनता होती है तो वो चीज़ कीजिएगा जो आपको अच्छा फील कराती है, वो कोई आपकी हॉबी फॉलो करना हो या कुछ भी हो। थोड़ा सा मानसिक स्तर पर अगर हैप्पीनेस आएगी तो दिन फिर भी ठीक जाएगा। जहाँ तक करियर की बात है, अगर एमएनसी आदि में काम करते हैं दिन अच्छा है, बाहर से संबंधित काम करते हैं दिन अच्छा है। बिजनेस थोड़ा डिस्ट्रैक्शंस दिखेगा, ध्यान हट सकता है, उसके कारण नुकसान हो सकता है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, पुरानी चीज़ों पर बिल्कुल मत जाइएगा, आज चीज़ों को सरल और सिंपल रखना है। वैवाहिक जीवन यहाँ पर थोड़ा ईगो क्लैशेस होते हुए दिख रहे हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत शुभ दिन है, कुछ ना कुछ लाभकारी हो सकता है। सेहत, पेट के रोग तंग करेंगे और लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, तो दिन वैसे कहीं ना कहीं कुछ अच्छा आपको देकर जा सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा और बजरंग बाण एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत सत्तर कैप्रिकॉन मकर, बहुत शुभ दिन है आज का। आज अपने ऊपर फोकस करना है कि अपनी प्रायोरिटीज़ क्या है, आपको क्या चाहिए जीवन में आज और आने वाले दिनों में। अभी लोगों को खुश करने के चक्कर में अपने आप को ही कहीं भूल जाते हैं। कुछ अपॉर्चुनिटीज़ भी निकल जाती है क्योंकि वेट करते रहते हैं कि इसको कैसा लगेगा, उसको कैसा लगेगा।
इन सब चीज़ों से निकलिए। ज़्यादातर लोग आपको कहीं ना कहीं नीचा ही दिखाने की कोशिश करते हैं, ये आज के समय की सत्यता है। वो भले ही आपके रिश्तेदार हों, दोस्त हों, बहुत कम लोग होते हैं जो आपकी खुशी से असल में खुश होते हैं। तो ज़्यादा लोगों के बारे में सोचना बंद कीजिए और अपने जीवन को आगे बढ़ाइए, अपने दम पर आगे बढ़ाइए और अपने आप के बारे में सोचते हुए आगे बढ़ाइए और इन सब चीज़ों के लिए ही आज का दिन समर्पित कीजिए। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। और थोड़ा कंटेंटमेंट की भावना भी लाइए अपने जीवन में कि हाँ जो है वो बहुत अच्छा है और इससे बहुत अच्छा कर सकते हैं, लेकिन कंपैरिजन मत कीजिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा सा भ्रमित रहेंगे, कुछ बड़े निर्णय लेने से बचिएगा। बिजनेस तो बहुत अच्छा दिन है, धन से संबंधित यानी कि फाइनेंस संबंधित कुछ कार्य आपका लाभ होगा। लव लाइफ, आज बातचीत करने का दिन है और मन में जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको डिस्कस करने का दिन है। वैवाहिक जीवन, शब्दों का चयन बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आज। आज बिल्कुल कम बोलिएगा, कुछ भी बोलेंगे उसका गलत मतलब ही निकलेगा। स्टूडेंट्स के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा, अपनी आदतों को बदलिए। कुछ आदत हैं जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं। जहाँ तक सेहत की बात है, थायराइड संबंधित रोग तंग करेंगे, गले के रोग भी तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो दिन बता रहा है कि अच्छा ही जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा और बजरंग बाण एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है चार, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कुंभ एक्वेरियस, दिन ठीक है, बस आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि पुरानी चीज़ों पर मत जाइए। बार बार पास्ट में चले जाते हैं और अपना नुकसान कराते हैं। अपने आप को प्यार करने का दिन है। फाइनेंशियल निर्णय कोई बहुत बड़ा मत लीजिएगा। दिन वैसे अच्छा है, थोड़ा अध्यात्म के साइड जाएंगे और भी अच्छा रहेगा। इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा क्योंकि वहाँ पे सही डिसीजन नहीं ले पाएंगे। एक ही चीज़ कहूँगा कि जीवन में एक फ्लो ले आइए, चीज़ें रुक जाती हैं, कहीं ना कहीं आप खुद ही रोक देते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का मौका मिल सकता है। अगर कोई भी ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है, जाने मत दीजिएगा हाथ से। बिजनेस कंफर्ट जोन से निकलने का समय आ गया है, आगे बढ़ना है तो कुछ आज बड़े निर्णय, कड़े निर्णय लेने पड़ेंगे। लव लाइफ, एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा समय व्यतीत कीजिए और क्वालिटी टाइम एक दूसरे को दीजिए। बातचीत जहाँ पर अच्छे लेवल की हो और सच बातचीत हो, ऐसा नहीं कि बस कुछ भी बोला। हर चीज़ से दूर होकर भले ही आधा घंटा एक दूसरे के साथ व्यतीत करेंगे, अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन ठीक है, यहाँ पे भी ऐसा ही लग रहा है मन में बहुत कुछ है लेकिन व्यक्त नहीं कर पा रहे। स्टूडेंट्स, कोई एग्जाम है आपका, बहुत अच्छा करेंगे। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो बता रहा है कि दिन आज का अच्छा ही जाएगा, भाग्य का साथ मिलेगा। आपके लिए उपाय है कि हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। पाइसेस मीन, दिन आज का अच्छा है, बस एक ही चीज़ कहूँगा, आगे बढ़ने के बारे में सोचिए, नए नए आइडियाज़ आएंगे उनका उपयोग कीजिए। एक ही चीज़ कहूँगा कि सेंसिटिव थोड़ा कम रहिएगा, छोटी छोटी बातें हर्ट कर जाएंगी। यात्रा के योग अचानक से बन सकते हैं आज, तो कोई बचा हुआ कार्य था उसके लिए यात्रा करनी पड़े तो कर लीजिएगा। एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा रिलैक्स रहिएगा आज, चीज़ें थोड़ी हर्ट कर सकती हैं आपको, किसी के शब्द हर्ट कर सकते हैं, तो ज़्यादा सेंसिटिव मत रहिएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, कर सकते हैं। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि आगे के बारे में सोचिए, बड़ा सोचिए। करियर के हिसाब से व्यर्थ की चिंताएं तंग करेंगी। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे भी दिन ठीक ठाक ही है, बस और पॉसिबिलिटीज तलाश कीजिएगा। लव लाइफ के हिसाब से दिन बहुत अच्छा है, लेकिन एक चीज़ कहूँगा कि इमोशनल कंपैटिबिलिटी की कमी रहेगी और ये हो भी रही है, इस पर काम करना है। वैवाहिक जीवन, फ्यूचर के बारे में सोचना है, साथ में बैठकर बातचीत कीजिएगा। स्टूडेंट्स, अपने संभावनाओं को और तलाशिए, बहुत कुछ और कर सकते हैं, अपने आप को सीमित कर लिया है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, सेहत की बात है, गले के रोग तंग करेंगे, आंखों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो अचानक से धन लाभ हो सकता है, बस वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। उपाय यह है कि आपको बजरंग बाण का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है ब्लैक, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। तो ये था दस जनवरी का Rashifal. चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगली वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए।